Chlorine is prepared in the laboratory by treating manganese dioxide with aqueous hydrochloric according to the reaction 4HCl plus MnO2 it gives me 2 water and a manganese chloride and chlorine. ये केमिकल रिएक्शन दिया है और उसमें साथ में उसने जो पूछा है वो ये पूछा है कि अगर मेरे पास पाँच ग्राम manganese dioxide है तो उसको कितने ग्राम HCl चाहिए होंगे पूरी तरह रिएक्ट करने के लिए। ये स्टोइकोमेट्री का क्वेश्चन है और जब भी ऐसे क्वेश्चन हो तो आपको जो ग्राम्स में क्वांटिटी दी हुई है उसको सबसे पहले मोल्स में कन्वर्ट करें, यही इसका स्टार्टिंग पॉइंट होता है। तो इसलिए हमारा सबसे पहला जो स्टार्टिंग पॉइंट है our step one is get moles of manganese dioxide. मुझे मोल्स पता करने के लिए मुझे इसका मोलर मास चाहिए, उसके लिए मुझे एटॉमिक मास मैंगनीज का 55 यू और ऑक्सीजन का 16 यू मालूम है। इसकी हेल्प से मैं मोलर मास कैलकुलेट कर लेता हूँ manganese dioxide का, वो 87 ग्राम्स पर मोल आ जाता है। 55 plus sixteen into two is equal to 87 grams per mole. This is the molar mass of manganese dioxide. मेरे पास ग्राम्स हैं, मोलर मास अवेलेबल है, तो मैं well known formula N is equal to W by M का इस्तेमाल करूंगा। उससे मुझे इसके जो नंबर ऑफ मोल्स हैं वो पता चल जाएंगे, क्योंकि मुझे W भी पता है और M भी पता है। तो मैं लिख लेता हूँ कि given W is equal to five gram manganese dioxide और यहाँ पे 87 कैलकुलेट हो चुका है, इसलिए number of moles is equal to five by eighty seven mole, इतने मोल मेरे पास manganese dioxide के हैं। इससे मेरा जो पहला स्टेप है वो पूरा हो जाता है। मैंने गिवन manganese dioxide को नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट कर लिया है। अब मैं चलूँगा अपने दूसरे स्टेप की तरफ, गेट मोल्स ऑफ HCl, जो इतने मोल्स ऑफ manganese dioxide से 20 by eighty seven moles manganese dioxide से कितने मोल HCl react करेंगे। ये मेरा दूसरा स्टेप होगा। मुझे मोल्स मिल जाएंगे तो मैं मोल्स मिलने के बाद उसको स्टेप थ्री पे जाके उसको ग्राम्स में HCl को कन्वर्ट कर लूँगा और वही मेरा आंसर होगा। तो मुझे इसके लिए अपनी केमिकल इक्वेशन को फिर से देखना होगा। जिस केमिकल इक्वेशन में बताया है कि one mole of manganese dioxide it reacts with four moles of HCl, ये गिवन बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है, ये बैलेंस्ड होनी ज़रूरी है और ये ऑलरेडी बैलेंस दी हुई है, तो इसलिए मैंने इसका इस्तेमाल करके मैंने ये पता लगा लिया कि one mole of manganese dioxide it reacts with four moles of HCl और मेरे पास manganese dioxide के मोल्स कितने हैं, फाइव बाई एटी सेवन। क्योंकि five by eighty seven moles manganese dioxide मेरे पास है, इसलिए मैं यूनिटरी मेथड की हेल्प से ये कह सकता हूँ कि मुझे five by eighty seven into four is equal to twenty by eighty seven mole of HCl, इतने मोल ऑफ HCl के साथ पूरा पूरा रिएक्शन होगा। मुझे मोल्स ऑफ HCl मिल गए हैं और फाइनली जो अब मुझे चाहिए, मुझे चाहिए ग्राम्स। तो ये मेरा स्टेप थ्री होगा, get the grams of HCl। इसके ग्राम्स लेने के लिए मुझे फिर से इसका मोलर मास कैलकुलेट करना होगा। मोलर मास इसका होगा one plus thirty five point five, chlorine का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है तो one plus is equal to thirty six point five grams per mole. ये मोलर मास मेरे पास HCl का आ गया है। मुझे चाहिए उसका मास। उसके लिए मैं फिर वही फॉर्मूला लगाता हूँ कि N is equal to W by M, और इससे मुझे पता चलता है कि जो W होता है वो होता है N into M। इसको मल्टीप्लाई कर लिया। अब मैंने सब्स्टिट्यूशन करनी है, N में जो मुझे मोल्स पता है, M जो मोलर मास मैं यहाँ कैलकुलेट कर चुका हूँ। सब्स्टिट्यूट करते ही twenty by eighty seven into thirty six point five ये फिगर आ जाती है एट पॉइंट फोर जीरो ग्राम और यही मेरा आंसर इस केस में है।
इस क्वेश्चन को लिखने का सही ढंग और बड़ा साफ सुथरा ढंग, अच्छी टेक्स्ट में लिखा हुआ ढंग मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है वहाँ डाल रखा है, वो मेरे ब्लॉग का लिंक है, वहाँ जाइए, उसको क्लिक करिए, वहाँ से अपने नोट्स बना लीजिए, वहाँ पे आपको सारा इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन के रिलेटेड मिल जाएगा। और दूसरी बात यह है कि अगर मेरे वीडियोस और ये मेरा चैनल पसंद है तो इसे सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you.